लो आ गया हूँ दोस्तों फिर से आप लोगों के सामने एक बहुत ही बेहतरीन सुबह की हम लोग शुरुआत करने जा रहे हैं Daily Current Affairs के सेशन के साथ। और आज है 6 सितंबर, हम लोग अभी मई मंथ का रिवीजन कर चुके हैं, जून मंथ का रिवीजन अभी चल रहा है, तो डेली हम लोग 10 क्वेश्चंस को रिवाइज करते हैं और ऐसे करते हुए हम लोग लगभग 6 महीने का करंट अफेयर जल्द ही कवर कर लेंगे। और आप लोग को पता है कि आप लोगों के लिए स्टैटिक जीके वाला पोर्शन जो है उसको इंक्लूड किया जा चुका है। आप लोगों की जो भी क्वेरीज है वो मुझे आप लोग इंस्टा पर मैसेज कर सकते हैं। इसके साथ में ही लेक्चर की pdf विद आंसर्स आप लोगों को दीपक इंदौरा ऑफिशियल चैनल पर अवेलेबल करवा दी जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं बहुत ही बेहतरीन लेक्चर को। आज है 6 सितंबर, तो पहला क्वेश्चन आप लोग के सामने है, रिसेंटली ब्रिक्स बैंक का नया सदस्य देश जो है वो कौन सा बना है? रिसेंटली आपको पता होगा कि बांग्लादेश जो है, बांग्लादेश ने ज्वाइन किया है ब्रिक्स बैंक को। ब्रिक्स बैंक की शुरुआत जो है वो वर्ष 2015 के अंदर की गई थी। ब्रिक्स बैंक का मीन्स है कि जितने भी डेवलपिंग नेशंस हैं, आप लोग यहाँ पे देखेंगे कि ब्राजील है, रशिया है, इंडिया है, चाइना है, साउथ अफ्रीका है, तो ये सभी डेवलपिंग कंट्रीज हैं। तो डेवलपिंग कंट्रीज के द्वारा 100 बिलियन डॉलर से जो एक बैंक निर्मित किया गया है, एस्टेब्लिश किया गया है, वो ही ब्रिक्स बैंक कहलाता है। तो बांग्लादेश के साथ में दो अदर कंट्रीज और हैं जिन्होंने ब्रिक्स बैंक को ज्वाइन किया है। यदि हम लोग भारत और बांग्लादेश की बात करें, देखिए बांग्लादेश को ये जो गौरव प्राप्त हुआ है, आप लोगों को पता होगा कि ये बांग्लादेश की 50वीं स्वतंत्रता की वर्षगांठ चल रही है, क्योंकि बांग्लादेश को आजादी जो मिली थी वो 16 दिसंबर 1971 को मिली थी। तो 1971 से लगाकर 2021 तक टोटल जो है 50 ईयर हो चुके हैं। और 26 मार्च, 26 मार्च 2021 को भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का दौरा हुआ था, कहां पर? बांग्लादेश में। और इसी के चलते कई योजनाएं जो थी वो बांग्लादेश के अंदर शुरू की गई थी, जिनको फंड किया था इंडिया के द्वारा, जैसे एम्बुलेंस सर्विसेज है, इसके साथ में ही कई जो अदर सर्विसेज है कोविड 19 से रिलेटेड वो भी बांग्लादेश के अंदर शुरुआत की थी। हम लोगों ने एक नई ट्रेन जो है उसकी भी भारत और बांग्लादेश के अंदर शुरुआत की है। डीयू के अंदर शेख मुजीबुर रहमान के लिए एक डेडिकेटेड डिपार्टमेंट जो है वो भी निर्मित किया गया है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। यहां पर आप लोग न्यूज देख सकते हैं कि Bangladesh joins new development bank as its member. देखिए आप लोगों की जानकारी के लिए मैं एक चीज आप लोगों को बता दूं कि एक तरफ है डेवलपिंग कंट्रीज और एक है डेवलप्ड नेशंस। डेवलप्ड जो नेशंस हैं उनका बिलीफ, बिलीफ जो रहता है वो वर्ल्ड बैंक के ऊपर रहता है। तो जितनी भी डेवलपिंग कंट्रीज है या हम लोग कहें कि एशियन जो नेशंस हैं उनका हमेशा ये एक तर्क रहता है कि वर्ल्ड बैंक जो है वो हमेशा कंट्रोल किया जाता है डेवलप्ड नेशंस के द्वारा, जैसे यूएसए के द्वारा। तो यूएसए से इन्फ्लुएंस रहता है वर्ल्ड बैंक, तो इसी के ही सब्सिडरी हम लोग कहें कि इसी के रिप्लेस के तौर पर एशियन जो कंट्रीज हैं या डेवलपिंग जो नेशंस हैं उन्होंने ब्रिक्स बैंक की स्थापना की है। तो ब्रिक्स बैंक जो है वो ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका के द्वारा 2015 के अंदर इसको एस्टेब्लिश किया गया था। ब्रिक्स की यदि हम लोग बात करें तो आप लोग देखेंगे कि साउथ जो अमेरिकन कॉन्टिनेंट है वहां से भी एक देश है, इसके साथ में एशियन कॉन्टिनेंट से भी देश है और यहां पर अफ्रीकन कॉन्टिनेंट। तो एग्जाम में जब भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो स्टेटमेंट में ये लिखा हुआ आता है कि तीन जो कॉन्टिनेंट है उसके पार्टिसिपेटिंग कंट्रीज ब्रिक्स के अंदर शामिल होते हैं। तो ऐसे स्टेटमेंट, देखिए एग्जाम जो है उसमें आपको आंसर तो पता रहता है, लेकिन वो जो क्वेश्चन पूछा जाता है उसको थोड़ा सा घुमा के पूछा जाता है, मतलब आपको उसमें थोड़ा सोचने के लिए मजबूर किया जाता है। आपको ये तो पता है कि ब्रिक्स के अंदर कौन-कौन सी कंट्री शामिल हैं, लेकिन तीन क-, जो कॉन्टिनेंट्स हैं उनकी कंट्री शामिल होती है, तो बस हल्का सा स्टेटमेंट को चेंज किया जाता है। यहां पर ब्रिक्स की हम लोग बात करें तो टोटल 2.88 बिलियन जो पीपल हैं वो पूरे वर्ल्ड का 42% यहां पर डोमिनेट करते हैं इन्हीं ब्रिक्स कंट्रीज के द्वारा, और टोटल वर्ल्ड का 26% जो लैंड एरिया है वो शेयर किया जाता है ब्रिक्स कंट्रीज के द्वारा। और यहां हम लोग देख सकते हैं कि 14% ऑफ इकोनॉमी जो है वो ब्रिक्स कंट्रीज ही कंट्रीब्यूट करती है पूरे ग्लोबल इकोनॉमी के अंदर। चलिए थोड़ा सा इसको हम लोग और क्लैरिफाई करते हैं कि जीडीपी ग्रोथ रेट जो है वो 2012 की यहां पे लिखी हुई है, क्योंकि कंपेरेटिव स्टडी किया जाए तो बहुत ही बेहतरीन 2012 की इकोनॉमी से हो सकता है। 1.5% यहां पर इकोनॉमिक ग्रोथ है जीडीपी के अंदर, 3.7 है, 5.8 है, 7.8 है। क्वेश्चन जब पूछा जाएगा तो ब्रिक्स कंट्रीज के अंदर जीडीपी ग्रोथ रेट में इंडिया की जो रैंक है वो कौन से नंबर पर है? सेकंड पोजीशन पर है। तो क्या फर्स्ट पोजीशन पर है? बिल्कुल नहीं है, फर्स्ट पोजीशन पर चाइना है, इसके बाद में सेकंड पोजीशन पर इंडिया है। यदि स्टेटमेंट में थर्ड पोजीशन के लिए कहा जाता है तो भी वहां पर स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। तो टोटल 1.8 बिलियन डॉलर की जो है, सॉरी ट्रिलियन डॉलर इसमें कहा जाएगा, ट्रिलियन डॉलर की इंडियन इकोनॉमी है। चाइनीज इकोनॉमी जो है वो 8.1 ट्रिलियन डॉलर की है। ठीक है, तो यहां पर आप लोग देखिए कि हमारी जो टारगेट है, हमारा टारगेट है कि 2030 तक इंडिया जो है वो 3 ट्रिलियन डॉलर जो है इसको टच कर सके, ये हमने टारगेट बनाया है। इसके साथ में ही पॉपुलेशन आप लोग देख सकते हैं, लैंड एरिया यहाँ पे देख सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। ब्रिक्स जो समिट हुई थी, फर्स्ट ब्रिक्स समिट 2009 के अंदर रशिया के अंदर होस्ट की गई थी। यहां पर आप लोग जब पेपर्स को देखेंगे तो 2014 का UPSC का पेपर देखना, इसी समय मैंने भी ये प्रीलिम्स दिया था और फर्स्ट टाइम के अंदर प्रीलिम्स मैंने क्लियर किया था, क्योंकि मुझे अच्छे से याद है इस पेपर का पूरा सिनेरियो। 2014 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया था स्टेटमेंट के अंदर कि रशिया के द्वारा ब्रिक्स समिट जो है उसको होस्ट किया गया था, तो स्टेटमेंट में ये आ चुका है। फिर यहाँ पर देखिए सेकंड ब्रिक्स समिट, यानी कि जब साउथ अफ्रीका ने यहाँ पे ज्वाइन किया था तो उस समय ब्राजील के अंदर इसे आ, क्या किया गया था, इसको होस्ट किया गया था। फिर देखिए यहाँ पर इंडिया की बारी आती है 2012 में, इसीलिए आप लोगों को मैंने कहा था कि 2012 की इकोनॉमी जीडीपी ग्रोथ जो है उसको हम लोग कंपेयर कर रहे हैं। इंडिया की बारी फिर आती है 2016 के अंदर, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर आप लोग देखिए कि 2021 के अंदर ब्रिक्स जो समिट है वो इंडिया के अंदर करवाया गया था। तो यहाँ पर तीन ब्रिक्स समिट जो हैं वो इंडिया के अंदर हो चुके हैं, तो आप लोग ये जरूर याद रखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये एक डेटा है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। तो बांग्लादेश के साथ में यूएई और उरुग्वे ने भी क्या किया है, ब्रिक्स कंट्रीज को ज्वाइन किया है, और ये पहली बार हुआ है कि बाहरी देश जो है उनको परमिशन दी गई है ब्रिक्स कंट्रीज को ज्वाइन करने की, क्योंकि पहले और कंट्रीज को यहाँ पर एंट्रेंस यहाँ पर अलाउ नहीं थी, तो पहली बार ऐसा हुआ है। देखिए यूएई एक ऐसा देश है, आप लोग को पता होगा कि यूएई पहला ऐसा देश था जिसने इजरायल के अंदर अपनी एम्बेसी जो थी वो स्थापित की थी। चलिए बात करते हैं हम लोग कि बांग्लादेश ने अपनी 50वीं एनिवर्सरी जो है वो अभी सेलिब्रेट की है, ये तो आपको पता है इंडिपेंडेंस डे की, और इसी के चलते प्रेसिडेंट हैं एनडीबी के, न्यू डेवलपमेंट बैंक के मार्कोस, उनके द्वारा ही ये परमिशन दी गई है, मतलब अलाउ जो है वो उनके द्वारा किया गया है, एस्टाब्लिश किया गया था 6 साल पहले ब्रिक्स बैंक को, जिसे न्यू डेवलपमेंट बैंक भी कहा जाता है, और इसके टोटल 80 प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट जो हैं वो इसके मेंबरिंग कंट्रीज में चल रहे हैं। अब आप लोगों को ये लग रहा होगा कि 80 प्रोजेक्ट जो है वो किससे रिलेटेड है, तो यहाँ पर ट्रांसपोर्ट, फिर इसके साथ में water, sanitation, clean energy, digital infrastructure, इसके साथ में social infrastructure and urban development. और यही स्टेटमेंट जो है वो हमारे क्वेश्चन करने में काफी हेल्प करता है, क्योंकि जब भी स्टेटमेंट में क्वेश्चन आता है कि यहाँ पर आप लोग इसमें एक चीज कॉमन देखेंगे कि जितना भी क्लीननेस प्रोजेक्ट है वो अधिकतर एनडीबी के थ्रू जो है उसको फंड किया जाता है, तो वहाँ पर कौन सा प्रोजेक्ट एनडीबी फंड करता है तो वो हम लोग थोड़ा सा उसके अंदर एलिमिनेट कर सकते हैं ऑप्शन, ऑप्शंस को। तो यहाँ आप लोग देखिए कि पोर्टफोलियो जो बना था मेंबरिंग, मेंबरिंग कंट्रीज के द्वारा, तो 30 बिलियन यूएस डॉलर के थ्रू इसको एस्टेब्लिश किया गया था। चलिए वन लाइनर क्वेश्चंस की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। भारत के लिए टेस्ट मैच में 31 गेंद पर अर्धशतक लगाने वाले कपिल देव के बाद दूसरे बल्लेबाज जो हैं वो शार्दुल ठाकुर बन गए हैं। तो ये आप लोग काफी इंपॉर्टेंट इसको लगा लेना। देखिए कपिल देव जो है वो उन क्रिकेट प्लेयर में से हैं जिन्होंने 1983 के अंदर जो वर्ल्ड कप भारत ने जीता था उनके अंदर गिने जाते हैं। और कपिल देव को ही हरियाणा की जो स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी है उसका भी प्रेसिडेंट बनाया गया है, हेड बनाया गया है। किस राज्य ने ओबीसी वर्ग को सरकारी भर्तियों और परीक्षाओं में अब 27% आरक्षण को लागू कर दिया है? तो वो है मध्य प्रदेश। देखिए महाराष्ट्र के अंदर ओबी, ओबीसी जो रिजर्वेशन है इसका बहुत ही बर्निंग मुद्दा वहाँ पर चला था, क्योंकि मराठा को ओबीसी के अंदर शामिल करने की बात थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के द्वारा यह कहा गया कि इंदिरा साहनी जो केस है 1992 का, उसमें यह कहा गया है कि 50 परसेंट की जो लिमिट है टोटल रिजर्वेशन की, उसे क्रॉस नहीं किया जाना चाहिए और इसी के चलते मराठा जो आरक्षण था उसको रद्द कर दिया गया था। तो इंदिरा साहनी जो वाद है, ये किससे संबंधित है? ओबीसी से संबंधित है। कौन सा भारतीय खिलाड़ी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे तेज तेईस हज़ार रन बनाने वाला बल्लेबाज बन गया है? तो विराट कोहली जो हैं, इन्होंने फास्टली तेईस हज़ार रन जो हैं, वो कंप्लीट किए हैं। देखिए, बात करें हम लोग स्मृति मंधाना। स्मृति मंधाना ने लगातार 10 मैचों में 10 फिफ्टीज बनाकर वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था और ये बनाने वाली पहली महिला ये बन गई थी, महिला क्रिकेटर जो है वो बन गई थी। हम लोग बात करें मिताली राज की, तो मिताली राज ने फास्टेस्ट यानी कि 7000 रन बनाने वाली पहली और 10000 रन बनाने वाली दूसरी महिला क्रिकेटर वो बन गई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, भारतीय नौसेना Indian Navy handed over two mobile oxygen plant to which country. तो यहाँ पर दो मोबाइल ऑक्सीजन प्लांट जो हैं वो सौंपे गए हैं किसको? बांग्लादेश को। और इसके अंदर आईएनएस सावित्री जो है इसने बहुत ही बेहतरीन रोल अदा किया है आईएनएस सावित्री के द्वारा। ठीक है, अब यहाँ पर आप लोग को ये टर्म समझनी है कि मोबाइल ऑक्सीजन प्लांट क्या है। देखिए, हम लोग कहते हैं कि कोई भी चीज जो है वो एक जगह से दूसरी जगह मूव कर सकती है, तो उसको हम लोग कहते हैं मोबिलिटी उसकी काफी अच्छी है। तो इसी तरीके से आईएनएस सावित्री के ऊपर ही ये ऑक्सीजन प्लांट को एस्टेब्लिश कर दिया गया है और इसी के चलते वहाँ पर ऑक्सीजन जो है उसको जनरेट किया जाएगा और यहाँ पर दो मोबाइल ऑक्सीजन प्लांट जो हैं वो बांग्लादेश को हमने सौंप दिए हैं। बांग्लादेश से भारत जो है वो सबसे लंबी लैंड बाउंड्री जो है वो शेयर करता है। तो यहाँ हम लोग देख सकते हैं welcome to Bangladesh, long live Bangladesh India friendship. यहाँ पर भारत और बांग्लादेश के बीच में इतनी गहरी दोस्ती क्यों है? क्योंकि जब 1971 का वॉर हुआ था उस समय भारत ने ही बांग्लादेश को आजाद करवाया था पाकिस्तान से, क्योंकि पाकिस्तान जो था वो उन बेड़ियों के अंदर बंधा हुआ था जो कि पाकिस्तान ने इंपोज की थी ऑन the Bangladesh. और यहाँ पर 2 और 3 सितंबर 2021 को आईएनएस सावित्री जो है इंडियन नेवी शिप सावित्री के द्वारा इसको क्या किया गया है, वहाँ पर पहुँचाया गया है। तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि नेवल शिप के ऊपर इनको माउंट किया गया है और इसी के चलते वहाँ पर ये पूरा का पूरा ऑक्सीजन प्लांट वहाँ पर पहुँचा दिया गया है। देखिए, भारत बांग्लादेश के साथ में संप्रीति मिलिट्री एक्सरसाइज करता है, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। India has gifted two mobile medical oxygen plant to Bangladesh to support the country's fight against COVID 19। Indian naval ship Savitri, तो यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, ये तो आप लोगों को याद रखना है। फिर इसके बाद में चटगांव पोर्ट जो है वो बांग्लादेश के अंदर स्थित है, तो ये सारी बातें जो है वो आप लोगों को याद रखनी है।
चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। बांग्लादेश के लिए हम लोग बात करें तो बांग्लादेश से त्रिपुरा, मिजोरम, मेघालय, आसाम, वेस्ट बंगाल बंगाल जो है वो बाउंड्री शेयर करते हैं। क्या यहाँ पर मणिपुर जो है वो बाउंड्री शेयर करता है, नागालैंड शेयर करता है? बिल्कुल शेयर नहीं करते। इसलिए वनडे एग्जाम के अंदर ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सा स्टेट जो है वो बांग्लादेश से बाउंड्री शेयर नहीं करता है। तो ऐसे क्वेश्चंस के लिए आप लोग जरूर प्रिपेयर हो जाना। और यहाँ पर एक क्वेश्चन और बन सकता है कि त्रिपुरा जो है ऐसा कौन सा स्टेट है जो कि तीनों तरफ से इंटरनेशनल बॉर्डर से घिरा हुआ है, तो उसका नाम क्या है? वो है त्रिपुरा। चलिए, ऑस्ट्रेलिया, सिंगापुर, मलेशिया और किस देश के सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी योजना शुरू की है? तो साउथ अफ्रीका के द्वारा ये योजना शुरू की गई है। भविष्य में मंगल मिशनों पर निगरानी कार्य के उद्देश्य से किस देश ने छोटा हेलीकॉप्टर विकसित किया है? तो ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चाइना के द्वारा यहाँ पर ये विकसित किया गया। आप लोगों को पता होगा कि तीन कंट्रीज हैं, उसके अंदर एक तो है यूएसए, फिर है चाइना और फिर थर्ड कंट्री यूएई है। तो यहाँ पर चाइना के द्वारा तैनवान वन, तैनवान वन जो है ये मिशन मंगल ग्रह के लिए छोड़ा गया था। यूएई के द्वारा कौन सा था? हॉब मिशन, और यूएसए के द्वारा परसिवरेंस। तो ये तीनों मिशन जो है परसिवरेंस, तियानवान और होप जो है वो तीनों आप लोग याद रखना। और फरवरी 2021 के अंदर ये कहां पर पहुंचे थे? शुक्र ग्रह पर जाकर पहुंचे थे। चलिए बढ़ते हम लोग आगे। न्यू डेवलपमेंट बैंक ने संयुक्त अरब अमीरात, उरुग्वे और किस देश को नए सदस्य के रूप में जोड़ा है? तो बांग्लादेश जो है उनको नए सदस्य के रूप में जोड़ा है। ठीक है, तो तीन कंट्रीज यहाँ पे हो जाएंगी, संयुक्त यूएई है, उरुग्वे है और कौन सा है? बांग्लादेश यहाँ पर कंट्री है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। अच्छा, मैंने यहाँ पे शुक्र बता दिया है, ठीक है, तो यहाँ पे थोड़ा सा आप लोग करेक्ट करना, यहाँ पे कौन सा होगा? मंगल मिशन जो है वो यहाँ पर रहेगा। चलिए, भारत और कजाकिस्तान के बीच आयोजित होने वाले सैन्य अभ्यास का नाम क्या है? तो काजिन 21 जो है वो भारत और बांग्लादेश के बीच में क्या किया जाता है, इसको ऑर्गेनाइज करवाया जाता है और कजाकिस्तान के अंदर ही ये ऑर्गेनाइज करवाया गया है। कजाकिस्तान एशिया की सबसे बड़ी लैंड लॉक कंट्री है एरिया वाइज। अस्ताना जो है वो इसकी कैपिटल है और इससे पहले काजिन 21 ये जो एक्सरसाइज थी ये इंडिया के अंदर ही होस्ट करवाई गई थी। ये एक बाईलैटरल एक्सरसाइज है और एनुअली इसको कंडक्ट करवाया जाता है। तो यहां पर हम लोग देख सकते हैं कि कजाकिस्तान के अंदर कई सारी लेक्स हैं, जैसे बालकश जो कि तांबा उत्पादन के लिए काफी फेमस है, ठीक है, कॉपर के लिए। फिर आप लोग देखिए यहां पर है अरल सी, तो अरल सी जो है यहां पर दो नदियां आकर गिरती है, एक का नाम है अमुदरिया और एक का नाम है सिरदरिया। तो अमुदरिया और सिरदरिया जो है वो अरल सागर के अंदर आकर गिरती हैं। इसके साथ में ही कैस्पियन सागर जो कि पूरे विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है, ठीक है, सैलाइन वाटर की जो लेक है पूरे वर्ल्ड के अंदर सबसे बड़ी वो कौन सी है? कैस्पियन सी है और कई कंट्रीज को टच करती है। अब यहां पर क्वेश्चन देखिए UPSC का यहीं से फ्रेम हुआ था 2020 का।
वहाँ पर यह पूछा गया था कि कैस्पियन सी से जो नेबरिंग कंट्रीज़ है, वो कौन कौन सी टच करती है। I hope यहाँ पर 2019 का था या फिर 2020 का था तो ये चीज़ जो है वो आप लोग ज़रूर क्लियर करना। तुर्कमेनिस्तान है, इसके साथ में कजाकिस्तान हो गया है, फिर रशिया इसको टच करता है, इसके साथ में अजरबैजान जो है वो भी इसको टच करता है। चलिए बढ़ते हम लोग आगे। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं काजिन जो है वो इंडिया और कजाकिस्तान के बीच में करवाई गई है। कजाकिस्तान में ये हुआ है और इससे पहले मतलब 2019 के अंदर जो इसका फोर्थ एडिशन था वो पिथौरागढ़ के अंदर ही, इंडिया के अंदर ही उसको आयोजित करवाया गया था। चलिए वन लाइनर की तरफ़ हम लोग बढ़ते हैं। भारतीय नौसेना ने स्वदेश में ही विकसित नौसेना ड्रोन रोधी प्रणाली की आपूर्ति के लिए किस कंपनी के साथ समझौता किया है? तो भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड जो है, इसके साथ में मेमोरेंडम ऑफ़ अंडरस्टैंडिंग जो है एमओयू वो साइन किया गया है। आरबीआई ने नई अम्ब्रेला इकाई लाइसेंस के लिए प्राप्त हुए आवेदनों की समीक्षा के लिए कितने सदस्य समिति का गठन किया है? तो फाइव मेंबर जो हैं, वो इसके अंदर है। देखिए, अम्ब्रेला मतलब है कि एक पर्टिकुलर एरिया जो है, लिमिटेड एरिया, वो डिसाइड किया जाता है और उसी के तहत कोई भी योजना जो है वो शुरू की जाती है। कितने सौ से अधिक स्काई स्ट्राइडर ड्रोन के लिए समझौता किया गया है? तो स्काई स्ट्राइकर ड्रोन जो है, वो इंडियन आर्मी के साथ में ये जो है वो समझौता किया गया है। यहाँ पर आप लोग को पता होगा कि रिसेंटली हमने इसराइल से भी ड्रोन जो हैं, वो हमने इंपोर्ट किए हैं और वो जो हैं, वो कौन से हैं? वो वो है वोर, इनको उनको कहा जाता है वॉर ड्रोन्स कहा जाता है। वॉर ड्रोन्स उनको कहा जाता है कि जब भी आप कोई निगरानी ड्रोन से करते हैं तो उसमें ये भी फैसिलिटी रहती है कि वो जो है किसी भी क्षेत्र पर जाकर गिरता है तो उस क्षेत्र को भी नष्ट कर देता है। मानसिक स्वास्थ्य हेल्पलाइन सुकून का उद्घाटन जो है वो जम्मू कश्मीर के अंदर किया गया है। बहुत ही ज़रूरी है भारत के अंदर मेंटल हेल्थ हेल्प हेल्पलाइन के लिए। देखिए, जापान एक ऐसा कंट्री था जिसने कोविड 19 के चलते हुए एक अलग से डिपार्टमेंट जो है वो बना दिया था मेंटल हेल्थ के लिए। अब भारत भी इन बातों के लिए जागरूक हो रहा है धीरे धीरे और इसीलिए सुकून का जो है उद्घाटन कहाँ पे किया गया है, जम्मू एंड कश्मीर के अंदर इसका उद्घाटन किया गया है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि कमांडेंट हैं हसीब रहमान, इनके द्वारा ये प्रोग्राम जो है इसको शुरू किया गया है और इसमें डॉक्टर्स और जितने भी कंसल्टेंट हैं वो इस चीज़ के लिए क्या करेंगे, लोगों से कंसल्ट करेंगे कि कहीं उन्हें कोई मेंटल हेल्थ की प्रॉब्लम तो नहीं है। ठीक है, क्योंकि स्टेट के अंदर आप लोग को पता है काफ़ी डिस्टर्बेंस रहता है जम्मू एंड कश्मीर में। इसके साथ में ही कोविड 19 जो है वो भी काफ़ी हद तक अब थर्ड वेव की जो है वो फॉर्म में आगे आता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। इसीलिए ये कदम उठाने ज़रूरी हैं। किस मंत्रालय ने डीजल को एलएनजी से बदलने के लिए पायलट परियोजना जो है वो शुरू की है? तो मिनिस्ट्री ऑफ़ कोल जो है इनके द्वारा शुरू की गई है। देखिए, डीजल को किसके साथ में? एलएनजी, लिक्विफाइड नेचुरल गैस। देखिए, एक तो होती है कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, तो कंप्रेस्ड नेचुरल गैस जो है वो तो सीधा धरती से निकाली जाती है, ज़मीन से निकाली जाती है, लेकिन उसको ट्रांसपोर्ट के लिए बनाने के लिए उसके वॉल्यूम के अंदर डिक्रीज किया जाता है उसको, और डिक्रीज करने के लिए बाय ड्यू टू प्रेशर उसको किसमें लिक्विड के अंदर कन्वर्ट किया जाता है, और इसे ही क्या कहा जाता है, एलएनजी इसको कहा जाता है। भारतीय और किस नौसेनाओं ने अल्जीरिया के तट पर अपना पहला नौसैनिक अभ्यास आयोजित किया है? तो अल्जीरियन नेवी जो है इनके द्वारा ही क्या किया गया है, ये नेवल एक्सरसाइज जो है वो कंडक्ट करवाई गई है। भारत के किस पड़ोसी देश ने भोजन की कमी पर आपातकाल की घोषणा की है? तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये क्वेश्चन, वन डे एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। श्रीलंका इसका करेक्ट आंसर रहेगा। कछुआ संरक्षण के लिए ये क्वेश्चन रिसेंटली जो है कछुए से रिलेटेड, ये अभी आप लोग को पता है कि कल ही जो है वो UPSC का ईपीएफओ का पेपर हुआ है और उसके अंदर रिलेटेड टू टर्टल जो है ये क्वेश्चन पूछा गया है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन की तरफ। कछुआ संरक्षण के लिए बेहतर टर्टल कंजर्वेशन अवार्ड 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो डॉक्टर शैलेंद्र सिंह जो हैं इनको सम्मानित किया गया है। आप लोगों को पता होगा कि उड़ीसा का जो गहीर मठ बीच है, उड़ीसा का गहीर मठ बीच है, वहाँ पर ऑलिव रिडली टर्टल्स पाए जाते हैं और ऑलिव रिडली टर्टल पूरे विश्व के अंदर सबसे छोटा कछुआ होता है और जो कि किसमें आता है, नॉन वेज कैटेगरी के अंदर आता है। तो विश्व का सबसे छोटा जो कछुआ है वो ऑलिव रिडली टर्टल है और इसी के द्वारा, इसी के लिए इंडियन आर्मी के द्वारा ऑपरेशन ओलिविया जो था वो भी चलाया गया था। ऑपरेशन ओलिविया चलाया गया था इंडियन आर्मी के द्वारा, क्योंकि अब इनको बचाना जरूरी क्यों था? क्योंकि एक समय में ये क्या होते थे कि समुद्र की जो सीमा है उससे बाहर आते, समुद्र से बाहर आते थे, अपने अंडे देते थे और उन अंडों से जब बच्चे निकलते थे तो वापस वो मूव करते थे उस ओशन की तरफ। लेकिन मूव करते वक्त काफी हद तक वो बच्चे जो थे वो खत्म हो जाते थे। उन्हीं को बचाने के लिए ऑपरेशन ओलिविया जो था वो शुरू किया गया था। यहां तक कि देखिए कल जो UPSC का पेपर हुआ है ईपीएफओ का, उसके करंट अफेयर के क्वेश्चन जो है मैं आप लोगों के लिए अवेलेबल करवाऊंगा, तो आप लोग कल का सेशन जो है उसको जरूर से अटेंड, अटेंड जो है वो जरूर से करना। चलिए यहां पर आप लोग देखिए कि डॉक्टर शैलेंद्र सिंह जो हैं इनको अवार्ड दिया गया है और अवार्ड किस लिए दिया गया है, इन्होंने थ्री एंडेंजर्ड जो स्पीसीज है उनको सेव किया है, इसके चलते इनको ये पुरस्कार दिया गया है। लद्दाख में लेह को किस झील से जोड़ने वाली विश्व की सबसे ऊंची मोटर योग्य सड़क का उद्घाटन किया गया? तो पेंगोंग लेक जो है इसका उद्घाटन किया गया है। 2 सितंबर को विश्व भर में जो है वो वर्ल्ड कोकोनट डे जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है, क्योंकि कोकोनट जो क्रॉप्स हैं, जो भी इसका कल्टीवेशन है उसको इंप्रूव करने के लिए, इंक्रीज करने के लिए, इसका प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए ही ये डे जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है। कौन सा आईआईटी संस्थान इलेक्ट्रॉनिक कचरे से निपटने के लिए ई सोर्स नाम का ऑनलाइन प्लेटफॉर्म विकसित कर रहा है? तो वो है आईआईटी मद्रास। ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग इंपॉर्टेंट जरूर लगा लेना। कृषि क्षेत्र के लिए आत्मनिर्भर कृषि योजना और बागवानी के लिए आत्मनिर्भर बागवानी योजना किस राज्य सरकार ने शुरू की है? तो ये अरुणाचल प्रदेश के द्वारा शुरू की गई है और ये पूरी की पूरी योजना जो है वो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के अंदर काउंट की जाती है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि Arunachal Pradesh government has launch two ambitious scheme in the agriculture sector. देखिए एग्रीकल्चर सेक्टर को हम लोग इतना बूम क्यों करना चाहते हैं? क्योंकि एग्रीकल्चर सेक्टर हम लोग तीन सेक्टर्स के अंदर डिवाइड करते हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी। तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट ग्रोथ जो है, या हम लोग कहें कि जीडीपी के अंदर इनका जो कंट्रीब्यूशन है, प्राइमरी सेक्टर हमेशा पॉजिटिव के अंदर रहा है, जबकि कोविड 19 के चलते सेकेंडरी और टर्शरी सेक्टर की जो ग्रोथ है वो नेगेटिव के अंदर पहुँच गई थी। इसलिए प्राइमरी सेक्टर जो है इसको अच्छा बूम देना जरूरी है। और इसके लिए आप लोगों को पता होगा कि 7 अगस्त 2019 को, 7 अगस्त 2019 को किसान रेल परियोजना जो थी वो भी शुरू की गई थी। तो पहली किसान रेल जो थी वो देवलाली से दानापुर तक चलाई गई थी। देवलाली से दानापुर तक पहली किसान रेल चलाई गई थी। आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि सौवीं किसान रेल, 100 किसान रेल जो है उसको किन दो स्टेशनों के बीच चलाया गया था। तो यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश के द्वारा ये जो दो योजनाएँ हैं इसमें 45% जो है वो गवर्नमेंट सब्सिडी देगी, इसके बाद में 45% जो है वो बैंक लोन देगा और बाकी बचा हुआ 10% जो है वो इस स्कीम में फार्मर जो हैं उनके द्वारा बेयर किया जाएगा। तो यहाँ पर एसबीआई बैंक और फार्मर जो है इनके बीच में क्या हुआ है, ये पूरा का पूरा अंडरस्टैंडिंग जो है वो हुई है, मतलब एक कॉन्ट्रैक्ट जो है वो साइन हुआ है और इसी के चलते ये क्या किया जाएगा, ये योजना लागू की जाएगी। लोकसभा अध्यक्ष का नाम बताइए जिन्होंने संसदीय आउटरीच कार्यक्रम का उद्घाटन किया है। तो ओम बिरला जो हैं, जो कि राजस्थान से सांसद हैं, कोटा से हैं, उनके द्वारा क्या किया गया है, आउटरीच कार्यक्रम का उद्घाटन किया गया है। आपको पता होगा कि ओम बिरला रिसेंटली लद्दाख के दौरे पर भी गए थे। भारत और कौन सा राज्य 100% कोविड 19 टीकाकरण करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है, तो वो कौन सा है, हिमाचल प्रदेश। अच्छा, पूरे विश्व के अंदर 100%, 100% कोविड 19 वैक्सीनेट करने वाला इजराइल जो है वो पहला देश बना था और भारत के अंदर आप लोग देखिए हिमाचल प्रदेश जो है वो पहला राज्य बन चुका है। और कोरोना से मुक्त होने वाला पहला देश कौन सा है, तो वो है न्यूजीलैंड। और भारत के अंदर पहला राज्य पूछा जाए तो आप लोगों को करना है गोवा। किसको सीमा सुरक्षा बल का नया महानिदेशक जो है वो बनाया गया है बीएसएफ का, तो पंकज कुमार सिंह जो हैं, जो कि राजस्थान कैडर के हैं, इनको अब क्या बना दिया गया है, बीएसएफ का डायरेक्टर जनरल बना दिया गया है। इंडियन इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड की पहली महिला अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन बनी है, तो यहाँ पर वर्तिका शुक्ला जो हैं, इनको सीएमडी अपॉइंट किया गया है इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड का।
यहाँ पर कुछ एक इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स हम लोग देख लेते हैं, जैसे अतुल भट्ट हैं तो अतुल भट्ट को राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड का चेयरपर्सन और मैनेजिंग डायरेक्टर अपॉइंट किया गया है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि central board of direct taxes का जो है जेबी मोहपात्रा, ये एग्जाम में कंफर्म आएगा, इसको आप लोग जरूर से इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा। न्यू डेवलपमेंट, अच्छा ये तो बताइए कि जो मैं पढ़ाता हूं वो समझ में आता कि नहीं आता। आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि जो मैं पढ़ाता हूं या फिर पढ़ाने की जो स्टाइल है वो आप लोगों को कैसी लगती है, क्योंकि आप लोगों से बातचीत कम हो पाती है, मैं आप लोगों को ज्यादा फैक्ट बताने में रहता हूं, क्योंकि समय जो है वो मेरे पास में कम रहता है, क्योंकि जैसे ही टाइम बढ़ने लगता है तो आप लोगों के कमेंट्स आने लग जाते हैं। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। श्रीकांत टी जो हैं इनको न्यू डेप्यूटी इलेक्शन कमिश्नर जो है वो अपॉइंट किया गया है। न्यू सेक्रेटरी जनरल जो है राज्यसभा के, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी आप लोग इंपॉर्टेंट लगा लेना। तो पीपी के रामाचुलु जो हैं इनको अपॉइंट किया गया है। New director general of Indira Gandhi centre for atomic research, तो यहां पर बी वेंकट रमन जो हैं, बी वेंकट रमन, इनको अपॉइंट किया गया है। तो मैंने आज हिंदी और इंग्लिश दोनों में इनको यहां पर इंक्लूड किया है, क्योंकि इंस्टा पर मैसेज किया था एक दो स्टूडेंट ने कि सर आप इंग्लिश इंग्लिश में जो है वो थोड़ा सा कम समझ पाते हैं, इसलिए इंग्लिश आप लोग यूज लें, ठीक है, इंग्लिश जो है वो आप यूज लें। तो हिंदी और इंग्लिश का कॉम्बिनेशन थोड़ा सा मैं लेकर चलने वाला हूं। नोबेल पुरस्कार के एशियाई संस्करण रमन रेमन मैग्सेसे पुरस्कार जो है वो कितने लोगों को दिया गया है? तो पांच लोगों को ये पुरस्कार जो है इसकी घोषणा की है। रेमन मैग्सेसे फिलीपींस के राष्ट्रपति रहे थे और उन्हीं की याद में पुरस्कार दिया जाता है। किस फिनटेक सेवा कंपनी ने भारतीय डिजिटल भुगतान प्रदाता बिल डेस्क का 4.7 बिलियन डॉलर में अधिग्रहण किए जाने की घोषणा की है? तो पेयू ने इसका अधिग्रहण करने की क्या की है, घोषणा की है। वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद की 24वीं बैठक की अध्यक्षता जो है वो निर्मला सीतारमन के द्वारा की गई है। देखिए ये जो काउंसिल है, इस काउंसिल को 2010 के अंदर फ्रेम किया गया था और क्यों किया गया था ताकि फाइनेंशियल स्टेबिलिटी लाई जा सके। और फाइनेंशियल स्टेबिलिटी हम लोग कैसे ला सकते हैं? जितनी भी पॉलिसीज हैं जो कि आरबीआई डिसाइड करता है, उन पॉलिसीज को ग्राउंड लेवल पर अच्छे से इंप्लीमेंट करने से फाइनेंशियल स्टेबिलिटी जो है वो लाई जा सकती है। तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि निर्मला सीतारमन जो है इन्होंने 24वीं financial stability and development council को हेड किया है और इसको फॉर्म कब किया गया था? दिसंबर 2010 के अंदर इसको क्या किया गया था, फॉर्म किया गया था। चलिए इसका हम लोग उद्देश्य देख सकते हैं। सबसे पहला तो यहाँ पे क्या है कि फाइनेंशियल इंक्लूजन जो है, ठीक है, फाइनेंशियल इंक्लूजन वो इसका मेन पर्पस है। इसके साथ में ही यहाँ पर कोऑर्डिनेशन जो है, इंटर रेगुलेटरी कोऑर्डिनेशन, उसको इंक्रीज करना है। इसके साथ में ही यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट फाइनेंशियल लिटरेसी, इसको बढ़ाने का भी टास्क इनके पास में ही रहता है। चलिए।
कुछ क्वेश्चंस आप लोगों के सामने हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं। ये सब जो क्वेश्चन मैंने लिए हैं ये स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 से लिए हैं। सारे क्वेश्चन में यानी कि 10 क्वेश्चन आप लोगों के सामने हैं, कोई ना कोई क्वेश्चन जो है वो आप लोगों के एग्जाम में जरूर टकराएगा। स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के अनुसार किस शहर ने लगातार चौथी बार सबसे साफ सुथरा शहर होने का खिताब जो है वो हासिल किया है? तो इंदौर जो है ये इसका करेक्ट आंसर रहेगा, आप लोग याद रखना। स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के अनुसार दूसरा सबसे साफ सुथरा शहर जो है वो कौन सा है? वो है सूरत। स्वच्छ सर्वेक्षण के अनुसार तीसरा तो नवी मुंबई, तो फर्स्ट पे हो गया इंदौर, सूरत और नवी मुंबई। सबसे गंदा शहर जो है वो कौन सा है? पटना जो है वो इसमें सबसे लास्ट और लीस्ट पर आया है। चलिए, इंटरनेशनल फुटबॉल में सबसे ज्यादा गोल करने वाले फुटबॉल खिलाड़ी जो है वो क्रिस्टियानो रोनाल्डो बन चुके हैं और इनके द्वारा 111 गोल जो हैं वो दागे गए हैं। ठीक है, तो 109 गोल का इन्होंने रिकॉर्ड तोड़ा है और 111 गोल जो हैं वो इन्होंने दाग दिए हैं और सबसे ज्यादा गोल करने वाले ये खिलाड़ी बन चुके हैं और अभी जो है वो इटालियन क्लब के लिए ये खेलते हैं। चलिए और क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं कि किस राज्य को 100 से अधिक आबादी क्षेत्र श्रेणी के अंदर राज्यों में सबसे साफ सुथरा राज्य घोषित किया गया है, तो वो है छत्तीसगढ़। इसके साथ में ही किस राज्य को 100 से कम अर्बन लोकल बॉडीज क्षेत्र श्रेणी में राज्यों में सबसे साफ सुथरा राज्य घोषित, घोषित किया गया है, तो झारखंड जो है ये इसका करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए, गंगा नदी के किनारे बसे शहरों में किस शहर को सबसे स्वच्छ शहर घोषित किया गया है, तो वाराणसी जो है वो सबसे ज्यादा क्या किया गया है, साफ शहर घोषित किया गया है। देखिए पांचवें और छठे क्वेश्चन में आप लोग कंफ्यूज नहीं होना है, यहाँ पे सबसे ज्यादा है और यहाँ पे सबसे कम है। टोक्यो पैरालंपिक 2020 में मनीष नरवाल ने कौन सा पदक जीता है, तो इनके द्वारा गोल्ड मेडल जो है वो जीता गया है। तो यहाँ हम लोग देख सकते हैं कि मनीष नरवाल जो है इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है इन 50 मीटर पिस्टल के अंदर। देखिए अवनी लेखरा हैं, आपको पता होगा कि अवनी लेखरा ने दो मेडल जीत लिए हैं। एक तो इन्होंने जीता है गोल्ड मेडल के अंदर, गोल्ड मेडल जीता है 10 मीटर एयर राइफल में और ब्रॉन्ज मेडल जीता है 50 मीटर के अंदर। तो दो मेडल जो है वो अवनी लेखरा के द्वारा जीते गए हैं और यहाँ पर इन्होंने सर्वाधिक पॉइंट जो है वो हासिल किए थे 218 पॉइंट, दो पॉइंट इन्होंने हासिल करके गोल्ड मेडल जो है वो जीता है। चलिए और क्वेश्चंस की तरफ हम लोग बढ़ लेते हैं। देश में सबसे स्वच्छ मध्यम शहर का पुरस्कार जो है वो किसको मिला है, तो मैसूर को मिला है। अच्छा, मैसूर के बारे में एक फैक्ट है कि जब कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली बनी थी तो कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली में सबसे ज्यादा जिस रियासत से मेंबर ने पार्टिसिपेट किया था, नॉमिनेट हुए थे, वो मैसूर से थे और उनकी संख्या कितनी थी, 7 थी। स्वच्छ भारत मिशन की शुरुआत जो थी वो 2014 के अंदर जब बीजेपी गवर्नमेंट आई थी तो आने के साथ इन्होंने इसको अनाउंस कर दिया था। स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 में 20 किस मंत्रालय के द्वारा आयोजित किया जाता है, आवास और शहरी जो मंत्रालय है इनके द्वारा किया जाता है। जून के हम लोग करंट अफेयर को रिवाइज कर लेते हैं।
जी सेवन समूह ने ग्लोबल मिनिमम कॉर्पोरेट टैक्स जो है वो कितना निर्धारित किया है? तो 15 परसेंट जो है वो निर्धारित किया गया है। और UPSC 2021 के अंदर अब जो 10 अक्टूबर को पेपर होने जा रहा है, उसमें इससे रिलेटेड कंफर्म एक ना एक क्वेश्चन जो है वो आपको स्टेटमेंट के अंदर ज़रूर देखने को मिलेगा। हाल ही में किस देश ने रैनसमवेयर को आतंकी हमला घोषित करने का निर्णय लिया है? तो जून के अंदर ही यूएसए के द्वारा इसको अनाउंस किया गया था। क्योंकि यूएसए का यह आरोप था कि रशिया जो है, वो सबसे ज़्यादा ऐसे टेररिस्ट जो कि साइबर अटैक करते हैं, उनको तैयार करता है। वनाथु आइलैंड जो है, वो पैसिफिक ओशियन के अंदर स्थित है और काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्शियल ये रहा है। हाल ही में असम का छठवां नेशनल पार्क जो है, वो रायमोना का घोषित किया गया है, रायमोना को, और सातवां नेशनल पार्क जो है, वो दिहिंग पटकाई को घोषित किया गया था। पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक में भारत का स्थान जो है एनवायरमेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स में एक स्थान भारत का है। स्कूली शिक्षा को मज़बूत करने के लिए परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स 2019 में किन राज्यों को ए प्लस प्लस ग्रेड में शामिल किया गया तो पाँच राज्य जो हैं इसके अंदर शामिल किए गए हैं। केरल है, इसके साथ में आप लोग देखना तमिलनाडु है। तो जितने भी जिनकी लिटरेसी ज़्यादा है, उन्हीं पाँच को इसके अंदर ग्रेड के अंदर शामिल किया गया है। कॉर्पेक्स फ्लावर निम्न में से किस देश का मूल रूप से फूल है जो सात से दस साल में एक बार खिलता है? तो इंडोनेशिया का बेसिकली ये क्या है कि आ, मूल रूप से इसी कंट्री का है ये फूल लेकिन सैन फ्रांसिस्को के अंदर एक प्रदर्शनी लगाई गई थी वहाँ पर ये विश्व का सबसे बड़ा फूल जो है वो प्रदर्शित किया गया था। हाल ही में बिम्स्टेक की स्थापना के कितने वर्ष पूरे हुए हैं? तो 24 साल जो है वो पूरे हो चुके हैं क्योंकि बिम्स्टेक की स्थापना जो है वो 6 जून 1997 को की गई थी बिम्स्टेक की स्थापना। हाल ही में बोको हराम संगठन के लीडर अबू बकर शेकाउ की मृत्यु हुई है। यह किस देश में सबसे अधिक सक्रिय है? तो नाइजीरिया के अंदर सक्रिय माना जाता है। और अबू अबू बकर जो है, वो हेड थे बोको हराम के, और बोको हराम को किस नाम से जाना जाता है, ये मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में बताना कि किसकी शाखा जो है, किसकी ब्रांच बोको हराम को माना जाता है। दिल्ली सरकार की किस योजना को बंद कर दिया गया तो घर घर राशन योजना जो है, इसको बंद कर दिया गया है, क्योंकि भारत के अंदर one nation one ration card योजना लागू की जा चुकी है और one nation one ration card को ज्वाइन करने वाला पहला जो राज्य है वो है कर्नाटक और दूसरा कौन सा बन चुका है? एमपी बन चुका है। चलिए, चार सितंबर की करंट अफेयर का हम लोग रिवाइज कर लेते हैं। असम कैबिनेट ने राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान का नाम बदलकर ओरांग नेशनल पार्क जो है, वो कर दिया है। पैरालंपिक में मरियप्पन थंगावेलु ने पुरुषों की ऊँची कूद में हाई जंप में कौन सा पदक जीता है? तो सिल्वर मेडल जो है वो इनके द्वारा जीता गया है। एस्टोनिया के नए राष्ट्रपति अलार कारिस जो है वो नए राष्ट्रपति बने हैं। कहा की सरकार ने ग्रामीण महिलाओं के लिए सात योजना शुरू की है तो वो है जम्मू एंड कश्मीर। लद्दाख ने स्नो लेपर्ड और ब्लैक नेक क्रेन को क्या किया है? राजकीय पक्षी जो है वो घोषित किया है। टाइम एक्सीलेंस अवार्ड 2021 को किसने जीता है? तो सबरना रॉय जो है इनके द्वारा पुरस्कार जीता गया है। दुनिया का पहला प्लांट बेस्ड स्मार्ट प्यूरिफायर जो है अनब्रीथ लाइफ को किस आईआईटी संस्थान ने विकसित किया है? तो ये जो है करेक्ट आंसर रहेगा आईआईटी रोपड़ के द्वारा इसको विकसित किया गया है। नैनो विज्ञान और प्रौद्योगिकी मिशन की को जो है वो ministry of science and technology के द्वारा लॉन्च किया गया है। नोबेल पुरस्कार ये जो है, यानी कि रेमन मैग्सेसे पुरस्कार ये कितने जनों को दिया जाएगा? पाँच लोगों को ये इससे सम्मानित किया जाएगा। किस देश के राष्ट्रपति ने विदेशी मुद्रा संकट के चलते खाद्य आपात की घोषणा की है? तो श्रीलंका के द्वारा यह अनाउंस किया गया है। चलिए, ये हमारा चार September का क्वेश्चन था कि डार्विन आज जो है वो अभी टूटकर गिर गया है, जो कि प्राकृतिक रूप से निर्मित था। यह किस द्वीप पर स्थित है? तो ये गैलापागोस जो आइलैंड्स हैं वहाँ पर स्थित है। और यहाँ पर देखिए कि सैजल ठाकुर ने जो है वो बहुत ही बेहतरीन आंसर किया है और काफी अच्छा इन्होंने पूरा डिस्क्रिप्शन के साथ में यहाँ पर जो है वो आंसर आप लोग देख सकते हैं। इसके साथ में ही मैंने ये क्वेश्चन पूछा था आप लोगों से, एमसीक्यू ये था कि मैंने अब आप लोग को बताए थे कि स्नो लेपर्ड और ब्लैक नेक क्रेन जो है वो स्टेट बर्ड और स्टेट एनिमल अनाउंस किए गए थे। तो मैंने आप लोगों से पूछा था कि कितने आप लोगों को स्टेट बर्ड और स्टेट एनिमल याद हैं। तो सचिन सुदान जो हैं इनके द्वारा ये कमेंट किया गया था। तो स्टेट सिक्किम के लिए इन्होंने बताया है कि स्टेट एनिमल जो है वो कौन सा है, रेड पांडा है। और स्टेट ब्लड कौन, बर्ड कौन सा है, ब्लड पिजेंट जो है वो यहाँ का स्टेट बर्ड है। स्टेट ट्री भी इन्होंने लिख दिया है, काफी सारा इन्होंने लिखा है कि यूनेस्को की जो मिश्रित धरोहर है यानी कि मिक्स कैटेगरी के अंदर कंचनजंगा नेशनल पार्क है उसको शामिल किया गया है। तो बाकी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए आज का क्वेश्चन है और आज हम लोग देखेंगे कि कौन अच्छे से इसका आंसर करता है। आंसर की मैं रूपरेखा थोड़ा सा आप लोगों को बता देता हूं कि टोक्यो पैरा ओलंपिक के अंदर कौन-कौन से मेडल जीते गए हैं, किस-किस ने जीते हैं। तो यहां पर जो है वो आप लोग अपने कमेंट सेक्शन में लिखिएगा ताकि आपका कमेंट जो है वो मेरे द्वारा उसको क्या कर दिया जाए, सिलेक्ट कर लिया जाए। चलिए आप लोग मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं, Deepak Indra official Telegram channel पर आप लोग मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। और क्विज जो है उसको आप लोग जरूर अटेम्प्ट कीजिएगा, इससे आप लोगों का करंट अफेयर जो है वो जल्दी प्रिपेयर हो जाएगा। StudyGlows आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन कंटेंट लेके आता है। नॉलेज इज पावर, ये हमारी टैगलाइन है। तो आप लोगों को चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना नहीं भूलना है। चलिए कल मिलते हैं हम लोग बहुत ही बेहतरीन लेक्चर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।